तो आज आपको डॉक्टर बनाई देते फिर MBBS वाला नहीं, PhD वाला Confusion बस यही होता है जब आप किसी नई चीज़ के लिए अपलाई कर रहे होते हैं मुझे भी था कौन से इनिवेसिटी चूज करें कैसे प्रोफेसर को चूज करें कौन-कौन से टेस्ट हमें देने पड़ेंगे क्या-क्या डॉक्यूमेंस लगेंगे क्या वो स्टेप्स हैं जिनको फॉलो करके हमें एक फुली फंडेट प्येश्डी मिल सकती आज इस वीडियो में सब बताऊँगा अधको accept केसाब से आपको रइंक देखनी होंगी ओ इफ डिपरैंटissä desarrollo जहान से कि आप सब्रसाई कर सकते हैं कौन से अपलाइं करना है और नहीं करना है दूसरी सोर्स है वो है शंघा है इसमें वी सेम हैं आपको जाना है वेबसाइट पर और अपने subject के हिसाब से university rankings को देखना है इसके basis पर आप scrutiny कर सकते हैं कि कौन से university में आपको apply करना है और कौन से में नहीं करना है थर्ड जो source हो सकता है वो है आपके seniors in your current university आप अपने seniors को भी contact कर सकते हैं to identify the universities जहां आप apply करना चाहते हैं four source हो सकता है आपके professors आपकी current university में जो professors आपको पढ़ा रहे हैं उनसे भी आप guidance ले सकते हैं कि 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 उनिवर्सिटी में हम apply करें और कहां ना करें तो ये वो चार sources हैं जिनके मदद से आप university identify करेंगे अब university identification के साथ आपको एक चोड़ा सा step और करना है वो ये कि एक excel sheet prepare करना है कुछ इस तरह की वो excel sheet दिखेगी इस excel sheet में आपको column के name देने हैं जैसे कि मैंने दिये हुए university name, test required, link, professor name and professor's website link हम ऐसा क्यों करें ताकि हम चीज़ें organize कर सकें तो जब आप university select करेंगे उस university को आपको इस excel sheet में enter कर देना है जिससे कि आपको एक collection of universities एक excel sheet में मिल जाए step number two is find the professors who you want as a potential advisor for your PhD program अब ये कैसे पता लगेगा? example से समझते हैं, मैं civil engineering का student हूँ जिसने अपना master's transportation systems engineering में किया है तो मैं किस तरीक से search करूँगा? तो example लेते हैं UCLA university, एक well known university है मैं google पर लिखूँगा UCLA university civil engineering department या फिर UCLA transportation systems engineering department जो भी relevant link मुझे मिलेगा, उसमें मैं ये check करूँगा कि faculty information है की नहीं faculty tab में जाने के बाद आपको ये check करना है कि कौन से वो professors हैं जिनके साथ आपका research interest match करता है जो भी वो professors हैं जिनके साथ आपका research interest match कर रहा है उन professors का नाम और उनकी website link चाहे वो उनकी lab की website का link हो या personal website का link उससे आपको copy paste करना है in your excel sheet again organized और इस तरीक से हम करेंगे तो stress होगा ही नहीं अब यही process आप हर एक university के लिए करेंगे और इस तरीक से step number two complete step number three अब इस step में आपको क्या करना है हर एक university में जाके उसके admission requirements को check करना है कि कौन-कौन से test हैं जो कि आपको देने पड़ेंगे before applying to that university most of the cases में एक English proficiency test आपको देना ही पड़ता है जो कि mainly लोग TOEFL या फिर IELTS लेते हैं पट इसके अलावा भी options available हैं जैसे कि ड्वेलिंगो, English proficiency test और PET अब PhD के case में बहुत सी universities हैं जहां GRE required नहीं है जैसे कि मैंने जहां जहां apply किया था उन सभी universities में GRE required नहीं था तो मैंने उन ही universities को aim कर रहा क्योंकि GRE मैंने दिया नहीं था अगर आप master's के लिए apply कर रहे हैं तो GRE is a must for you आपको वो देना ही पड़ेगा अभी तक हमने step number 3 तक cover कर लिया है एक चीज मैं बताना चाहूँगा वो ये कि ये जो process है ये थोड़ा cumbersome process है ये lengthy process है ये ऐसा नहीं है कि आज शुरू किया कल खतम कर दिया 5 से 10 दिन, 15 दिन, 20 डेस भी आपको लग सकते हैं और मैं कहूँगा जितना आप time इसमें दे सके उतना दीजिए विकर्स ये एक crucial step है आप ये नहीं चाहोगे कि आपसे कोई university मिस हो जाए और वहाँ आपके होने के chances भी हो Step No.4 अब शुरू होता है main काम Step No.4 में आपको क्या करना है एक mail का format त्यार करना है mail का format अरे भाईए यही तो वो mail है जो आप professors को करोगे अब इसका format क्या है format में description में डाल दूँगा तो आप एक prospective PhD student हो जो कि professor को approach कर रहे हो अब जो काम करना है वो यह कि हर university के दो-दो professors को choose करके आपको इस mail को उन professors को भेजना है जब आप सारे professors को mail कर दोगे तो after one week or two weeks you will start getting the reply from the professors अब कभी-कभी ऐसा भी होता है प्रोफेसर से reply आता ही नहीं है तो ऐसे case में आप एक follow-up mail उस professor को भेजो गया अब बात करते हैं reply किस तरीकी के हो सकते हैं reply positive भी हो सकता है negative भी हो सकता है और positively negative तो नो भी हो सकते हैं तो हम तीन color codes यहाँ पर follow करेंगे red, green and yellow red होगा उनके लिए जिन्होंने clearly no कह दिया है green उनके लिए जो की काफी interested है आपकी profile में और आपको as a PhD candidate वो accept कर रहे हैं और कुछ ऐसे होंगे जो कि आपको कहेंगे you first have to apply to a university you have to submit an application form and then we'll see your application तो ऐसो को आप yellow color code देगे अब यह process जब आप कर रहे होंगे इसमें time लगेगा क्योंकि reply आने में time लगता है तो आप देखोगे कि आपकी excel sheet में काफी green होंगे, काफी red होंगे काफी yellow भी होंगे अब इतनी मेहनत, इतना ताम जाम हम कर क्यों रहे हैं पैसा बचाने के लिए क्योंकि जब आप किसी university में apply करोगे तो application form की एक fees होती है if you convert it into INR, roughly 8000 रुपीज होता है अगर आप यही 10 universities में apply करोगे तो 80,000 रुपे आपके केवल application form में चल जाएंगे और उसमें अगर आप ऐसी university में apply करो जहां आपके chances ही नहीं थे तो आपके तो पैसे घुज गए तो अब आप जो भी green mark वाले professors हैं उन-उन universities में apply कर सकते हो Step 5 application form भरने से पहले आपको कुछ documents है जो कि आपको prepare रखने पड़ेंगे जिन में से कि सबसे पहला और important document है SOP statement of purpose जो कि आप जितना जल्दी हो सके बनाना start कर लीजिए because SOP में आपको बार-बार review करके changes करने होता है आपको SOP एकदम बढ़िया बनाना होता है आप SOP का आप reference कहा से लेंगे अपने senior से मांग लीजिए, अपने दोस्तों से मांग लीजिए उनका SOP पढ़िए, देखे उन्होंने किस तरीके से अपने SOP को design किया है या frame किया हुआ है उसको देखकर आप अपना SOP भी बना सकते हैं इसके अलावा क्या होता है कई universities में आपको resume भी submit करना होता है जैसे अगर आप Australian University में apply करेंगे तो वहाँ कई जिए resume भी मांगते हैं जिसका वो format देते हैं बट आपको यह check करना होगा एक और document जिसका आपको ध्यान देना है वो है letter of recommendation letter of recommendation के लिए आप अपने professors को approach करेंगे maximum आपको तीन ही letter of recommendation चाहिए होगे बट वो तीन professors आपको अच्छा letter of recommendation दें तो अच्छी बात होती तो इसलिए आप professor से पहले ही पूछने यह सब काम आपको application form भरने से पहले ही करना होगा आपका TOEFL score आपके पास होना चाहिए अगर आपने GRE दिया है तो GRE score आपके पास होना चाहिए क्योंकि यह वो सब score है जो कि आप अपने application form में भरेंगे जब आपके पास यह सब हो जाएगा तब आप application form भरना स्टार्ट करेंगे Step 6 है to press the submit button of the application form before the deadline otherwise everything that you have done, जितना भी आपने काम किया, that will go in vain तो यह थे वो 6 steps जिनका use करके आप PhD के लिए apply कर सकते हैं अब क्योंकि मैं भी PhD के लिए apply कर रहा था और मुझे apply करते समय काफी confusion हुआ, बहुत से doubts आए तो मैंने सोचा कि एक series बनाए जाए जिसमें कि मैं यह discuss करूँगा कि कैसे आपको PhD के लिए apply करना है किसी university से offer letter आ जाने के बाद आपको क्या-क्या चीज़ें करनी पड़ेंगी कैसे आप visa apply करेंगे कैसे आपको packing करनी है, क्या-क्या packing करनी है, क्या-क्या ध्यान देना है सब कुछ मैं इस series में discuss करूँगा तो next video मैं आपको बताऊँगा what is the next step after getting an offer letter from a university कैसे हम visa के लिए apply कर सकते हैं इस चीज़ पर discussion होगा तो मिलते हैं next video में, bye-bye